हेलो नमस्कार दोस्तों, RAVI ONLINECLASSES में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग मॉडल प्रैक्टिस सेट 26 किरण पब्लिकेशन के देखेंगे। देखिए वीडियो लंबा हो जाए हो जाए इसलिए हम सोच रहे हैं कि आधा आधा करके ही बनाए तो आप अच्छा से देख पाएँ। पूरा वीडियो आप देख नहीं पाते हैं दोस्तों, मुझे भी मेहनत लगता है और आपको भी लॉन्ग देखने में बाहर पड़ता होगा, इसलिए कम ही समय में आपको आधा प्रोवाइड करें, फिर दूसरे पार्ट में करूँगा। पहला क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा पर्वतीय दर्रा अरुणाचल प्रदेश के हिमालयी क्षेत्र में अवस्थित है? दोस्तों हमारे भारत और चीन और म्यांमार के विवादित एक त्रिबिंदु है, त्रिबिंदु त्रिबिंदु सीमाओं के क्षेत्र के चारों ओर पहाड़ी दर्रा है जो दीफू दर्रा, जो दीफू दर्रा पड़ता है। दीफू दर्रा हमारे पूर्वी अरुणाचल प्रदेश के लिए रणनीतिक दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। यह मैकमोहन रेखा पर स्थित है। दीफू दर्रा जो है मैकमोहन रेखा पर स्थित है। कहा जाता है कि भारत और सॉरी भारत और चीन के 1960 में जो विवाद हुआ था, दीफू दर्रा अपनी सीमा का निर्धारण किया गया। निम्नलिखित में से कौन चालुक्य शासक कीर्तिवर्मन प्रथम के पूर्ववर्ती थे, मतलब पहले थे? दोस्तों बादामी के चालुक्य वंश का वास्तविक संस्थापक पुलकेशिन प्रथम थे। बादामी या वातापी, बादामी के चालुक्य वंश का वास्तविक संस्थापक कहा जाए तो पुलकेशिन प्रथम थे, जिनका शासनकाल 550 से 566 था। उसने बादामी को अपनी राजधानी बनाया। उन्होंने बलभेश्वर की उपाधि धारण की और अश्वमेध यज्ञ करवाया। कीर्ति, कीर्ति वर्मन पाँच सौ छियासठ के बाद 500 शासक बना, जो पाँच सौ संतानवे ईस्वी तक रहा। तो कीर्तिवर्मन प्रथम के पहले चालुक्य वंश का शासक पुलकेशिन प्रथम थे। कोई विशिष्ट जैव रासायनिक अभिक्रिया प्रेरित करने के लिए उत्प्रेरक के रूप में कार्य करने वाले किसी सजीव द्वारा उत्पादित पदार्थ को क्या कहा जाता है? दोस्तों एंजाइम सक्रियण ऊर्जा बाधाओं को कम करके और क्रियाधार अणुओं को उत्पादों में परिवर्तित करता है, जो उत्प्रेरित करता है, इसे एंजाइम कहा जाता है।
बाजार में उपलब्ध अन्य ऋणों की अपेक्षा तुलनात्मक रूप से अधिक उदार नियमों और शर्तों वाले ऋण निम्नलिखित में से क्या कहलाता है? तो उसे सुलभ ऋण कहा जाता है। कौन सा ऋण कहा जाता है? सुलभ ऋण या सॉफ्ट ऋण के नाम, सॉफ्ट लोन के नाम से भी जाना जाता है। निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक भारतीय लेखिका दीपा अनापरा द्वारा लिखी गई है? तो Jean patrol on the purple line. Bharat के संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद में कहा गया है कि पाकिस्तान के कुछ प्रवासियों की नागरिकता के अधिकारों से संबंधित है? तो अनुच्छेद सात में। दोस्तों, यदि भारत का कोई नागरिक 1 मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद पाकिस्तान चला गया है, लेकिन भारत में पुनर्वास के लिए परमिट के आधार पर भारत लौट आया है, तो वह व्यक्ति भारत का नागरिक बनने का हकदार है यह भारत सरकार द्वारा नियुक्ति अधिकारी का पंजीकरण के लिए आवेदन कर सकता है। उसके लिए कम से कम छह महीने तक रहने के बाद भारत के नागरिक प्राप्त होगा। तो अनुच्छेद एक होगा। निम्नलिखित में किस समिति ने इलेक्ट्रॉनिक फंड्स ट्रांसफर प्रणाली स्थापित किए जाने की अनुशंसा की है? तो उन्नीस सौ पंचानवे में सेरा समिति सेरा समिति के द्वारा रिजर्व बैंक ने इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफर और अन्य इलेक्ट्रॉनिक भुगतान पर कानून के प्रस्ताव के लिए एक समिति का गठन किया था। सिंधु घाटी सभ्यता के स्थल कालीबंगन और बालाथल निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? दोस्तों, कालीबंगा और बलथा राजस्थान में सिंधु नदी घाटी पर स्थित है। कहाँ में स्थित है? राजस्थान में। बिहार सोशलिस्ट पार्टी का गठन 1934 में कहाँ किया गया था? तो दोस्तों, अंजुमन इस्लामिया हॉल पटना में किया गया था। बिहार सोशलिस्ट पार्टी का गठन उन्नीस सौ इकतीस में गंगा शरण सिंह, रामवृक्ष बेनीपुरी और रामानंद मिश्रा द्वारा किया गया था, लेकिन इसका औपचारिक स्थापना 1934 में पटना के अंजुमन हॉल में किया गया था। बिहार में किस खनिज की प्रचुरता पाई जाती है? तो दोस्तों, पाइराइट का। बिहार में मिलने वाली प्रचुर खनिज कहा जाए तो पाइराइट है। पाइराइट लौह का सल्फाइड अयस्क है, जिसका उपयोग सल्फ्यूरिक एसिड बनाने में किया जाता है। मुख्य रूप से यह रोहतास जिले में पाया जाता है। रीजनिंग देखिएगा दोस्तों, यदि वर्बल को इतना लिखा जाता है तो अपडेट को इतना लिखा जाता है, तो कॉम्प्लेक्स को कैसे लिखा जाएगा? दोस्तों देखिए क्या किया गया है, वर्बल इसे इतना से कोडिंग किया गया है। क्या लिखा है? तो बाईस इक्यावन इक्कीस आठ सौ बाईस। कुछ किया नहीं है तो इसको सीरियल नंबर में लिखिए, बढ़ते क्रम में, मतलब एक से स्टार्ट कीजिए, A B E L R V, और सबके नंबरिंग पता है, एक दो पाँच, एल का नंबर पे आता है बारह, ये अठारह, भी बाईस। इसी प्रकार इसका विपरीत करके सजा दिया गया, विपरीत करके सजा दिया गया। जैसे बारह अठारह इसका शुरू से इस प्रकार विपरीत करके इसे सजाया गया, बारह इक्यावन और इक्कीस आठ सौ बाईस, मतलब इसको पल, बढ़ते क्रम में सजाया गया। ठीक इसी प्रकार आपको कह दें कि कॉम्प्लेक्स, इसे आप एबीसीडी के बढ़ते क्रम में सजाएँ तो पहले क्या लिखिएगा, सॉरी यार, अरे यार, इसे एबीसीडी के बढ़ते क्रम में सजाए तो पहले क्या आएगा, ई, है ना, पहले सी आएगा, फिर लिखा गया, सॉरी साले समझ में ना आता है। कॉम्प्लेक्स पहले सी, उसके बाद क्या आएगा ई, ई के बाद आएगा एल एम ओ एक्स। अब सी कै नंबर पे आता है तीन, ई पांच, एल बारह, एम, तो एम का है तेरह नंबर पे, ओ पंद्रह और एक्स का नंबर पे आता है चौबीस, सॉरी ओ तो ओ सोलह, ठीक है। अच्छा कॉम्प्लेक्स है तो कॉम्प्लेक्स पी छोड़ दिए ना, तो पी क्या होगा यहाँ पे, पी, पी का नंबर पे होगा सोलह। बताइए तो ये आपको किसमें मिलता है, तीन पाँच बारह तेरह पंद्रह सोलह चौबीस, तो ऑप्शन नंबर चार में मिलता है सर। निम्नलिखित श्रेणी में प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर दिए गए विकल्पों में से कौन सी संख्या आएगी?
आठ को चौदह लिखा, चौदह को सताईस फिर सताईस चौसठ, एक सौ उनचालीस, तीन सौ बासठ के बाद क्या लिखा जाएगा? दोस्तों आठ में पहला छह जोड़ा, फिर तेरह जोड़ा तो सताइस हुआ, फिर पचहत्तर जोड़ा, लेकिन ये पैटर्न क्या है ये देखना है ना। तो छह दूनी बारह प्लस वन तो तेरह तेरह जो हुआ गया। अब तेरह तिया उनचालीस, तेरह तिया उनचालीस और माइनस दो किया तो चौसठ हुआ। उसी प्रकार फिर फिर दुगना कीजिए, सैंतीस दूनी और प्लस एक कीजिए तो एक सौ उनचालीस। तो उसी प्रकार यहाँ पे तीन सौ बासठ दूनी और प्लस एक कीजिएगा तो आठ सौ नौ आएगा। ऑप्शन नंबर ए। उस वन बेन आरेख का चयन कीजिए जो निम्नांकित वर्गों के बीच संबंध का सर्वश्रेष्ठ निरूपण करता है। लड़का विद्यार्थी क्रिकेटर। देखिए सर, विद्यार्थी क्रिकेटर भी हो सकता है और विद्यार्थी नहीं नहीं सॉरी, अरे यार, लड़का विद्यार्थी भी हो सकता है और क्रिकेटर भी हो सकता है। कुछ लड़के विद्यार्थी हो सकते हैं, कुछ लड़के क्रिकेटर भी हो सकते हैं। तो यह पैटर्न कहाँ पे फॉलो कर रहा है? तो ऑप्शन नंबर तीन। तो तेरह क्या होगा? तीन। उस विकल्प का चयन करें जिसका तीसरे शब्द से वही संबंध है जो दूसरे शब्द का पहले शब्द से संबंध है। अर्जेंटीना के पेसो, हंगरी के क्या होगा? देखिए दोस्तों, यहाँ पे किसी देश के मुद्रा से संबंध दर्शाया गया है। जैसे अर्जेंटीना के मुद्रा का नाम पेसो है, उसी प्रकार हंगरी के मुद्रा का नाम फोरिंट है। क्या है? फोरिंट। तो ऑप्शन नंबर तीन होगा। चौदह क्या होगा? ऑप्शन नंबर तीन। दिए गए समीकरण को संतुलित करने के लिए किन दो चिन्हों को आपस में बदल देना चाहिए? तो ऑप्शन नंबर ए, ये सिंपल क्वेश्चन है छोटू। एक पासे की दो स्थितियाँ दी गई है, कहता है कि दो वाले पृष्ठ के विपरीत पृष्ठ पर क्या होगा। देखिए जो इस पासे में कॉमन है उसे आप लीजिए, तो चार और उसी से क्लॉकवाइज घुमाइए तो चार तीन एक क्या आएगा? सॉरी रुक जाइए, देखिएगा, चार दो चार दो पांच चार एक तीन। तो दो के विपरीत एक हो गया, पांच के विपरीत तीन हो गया, छह के विपरीत तो चार के विपरीत चार नहीं हो सकता, क्या होगा? छह होगा। तो दो का विपरीत पूछा है तो ऑप्शन नंबर क्या होगा? तीन। जो कॉमन मिलेगा उसको लेके क्लॉकवाइज घुमा दीजिए और वहां से आप कर दीजिए कैंसिल।
नीचे दिए गए चार शब्दों में तीन में से एक निश्चित प्रकार की समानता और एक असंगत है, उस असंगत विकल्प का चयन करें। तो सत्रह का राइट आंसर होगा प्रमाणित। क्या होगा? प्रमाणित। प्रमाणित अन्य तीन शब्दों से भिन्न है। अन्य सभी शब्द स्पष्ट चीज या विपरीत विचार को दर्शाता है। नीचे दी गई आकृति में एक कागज के मोड़ने और उसे काटने का तरीका दर्शाया गया है। इस कागज को इस रूप से काट के दर्शाया जाएगा। तो बताइए कि ये ओ वाले कहाँ पे आएँगे ओ, तो हमको तो लगता है अठारह के नंबर ऑप्शन नंबर ए होगा दोस्त, कहती एक ही को है बीच में। उस विकल्प का चयन कीजिए जिसका तीसरी संख्या से वही संबंध है जो दूसरी संख्या का पहली संख्या से है। देखिए दोस्तों आठ को एक सौ अंठानवे लिखा है तो बारह को आप क्या लिखा सकते हैं, क्या हो इसका लॉजिक यही है। यहाँ पे देखिए लॉजिक अपने मन से लगाने पे ढूंढना पड़ेगा। आठ के स्क्वायर चौसठ, आठ के क्यूब पांच सौ बारह नहीं होगा, तो आठ गुने आठ, आठ गुने आठ गुने तीन प्लस छह करने पर एक सौ अंठानवे आएगा। वही लॉजिक होगा, बारह गुने बारह गुने तीन प्लस छह करना होगा। आप गुना करके देखिए कितना आएगा, तो चार सौ अड़तीस आएगा। ऑप्शन नंबर क्या होगा चार सौ अड़तीस में? ऑप्शन नंबर डी चार। यदि दर्पण को दिए गए संयोजन के दाईं ओर रखा जाए तो दर्पण में निर्मित निर्मित सही प्रतिबिंब बताएँ। देखिए सर दोस्तों यहाँ पे इसे पूछ रहा है तो दोस्तों एबीसीडी में ई नहीं बदलता है, एन नहीं बदलता है, ओ नहीं बदलता है, टी नहीं बदलता है, आई नहीं बदलता है, याद रखिएगा इस सब बातों को, यू नहीं बदलता है। तो नजदीक वाला है तो नजदीक में कौन आएगा? ई, ई आएगा। उसके बाद क्या आएगा? डी ऐसे पलट जाएगा, यू के यू रहेगा, टी के टी रहेगा, समझ गए। और इसके बाद यहाँ पे क्या होगा? आई, आई के बाद क्या होगा? तो जी पलट जाएगा, तो जी ऐसे हो जाएगा। उसके बाद एन, एन भी वैसे रहेगा, ओ भी रहेगा, लेकिन एल पलट जाएगा तो ऐसे होगा। ये आपको कौन सा दिख रहा है? तो 20 का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर तीन। अब हिंदी देखिएगा, निम्न में शुद्ध वर्तनी वाला शब्द बताइएगा। पारदेशिक लिखा हुआ सही कौन है? तो पारदेशिक लिखा हुआ सही ऑप्शन नंबर तीन है। विभावरी किसका पर्यायवाची शब्द है? तो रात्रि का। विरह का कौन सा विलोम शब्द होता है दोस्तों? तो विरह का विलोम शब्द मिलन होता है। क्या होता है? मिलन।
जानने की इच्छा के लिए एक शब्द है, जानने के लिए इच्छा के लिए एक शब्द है, तो जानने के लिए एक इच्छा के शब्द को जिज्ञासा कहते हैं। कट गया है थोड़ा सा। दिए गए विकल्पों में से सही का चयन करके निम्न स्थानों को भरे। विवाहित जोड़ी बड़े कल्पनाओं के साथ अपना नया जीवन आरंभ करता है। आरंभ कर क्या होगा? तो 25 का क्या होगा? अधिकांश विवाहित जोड़े, क्या होगा? अधिकांश। 26 देखिएगा, 26 से इंग्लिश स्टार्ट है दोस्तों। इंग्लिश अगर आप जानते हैं तो आप राइट आंसर बताइएगा अपने कॉपी में। तो 26 के राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर 3। 27 की क्या होगा दोस्तों? तो 27 का ऑप्शन नंबर 2 होगा। 28 के क्या होगा? 4। 29 के ऑप्शन नंबर ए। हम इंग्लिश, इंग्लिश नहीं जानते हैं दोस्त, इसलिए आपको सिर्फ आंसर बता देते हैं। 30 के क्या होगा दोस्तों? तो 30 का ऑप्शन नंबर 3 होगा। अब कंप्यूटर देखिएगा, कंप्यूटर सर एमएस वर्ड 2007 में सेल के वर्टिकल अलाइनमेंट में समायोजित करने के लिए टेबल प्रॉपर्टीज विंडो में किस टाइप का प्रयोग किया जाता था? दोस्तों एक्स, एक्सेल में एक सेल को वर्ड में तालिका को लंबवत रूप से संरेखित करने के लिए सेल टैब का सेल टैब पर स्विच करें। सेल टैब पर स्विच किया जाता था जिससे लंबवत संरेखण में केंद्र चुने जाता था। तो क्या होगा? सेल, क्या होगा? सेल। एमएस एक्सेल में निम्नलिखित फीचर्स में किसका उपयोग सेलेक्ट की गई विभिन्न सेल्स को एक बड़ी सेल के रूप में मिलाने और नई सेल में कंटेंट को केंद्र में रखने के लिए किया जाता है? तो मर्ज एवं सेंटर को। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प डॉक्यूमेंट में टेक्स्ट, टेक्स्ट के वर्टिकल अलाइनमेंट को फॉर्मेट करने की क्षमता प्रदान करता है और इसका प्रयोग एमएस वर्ड के डॉक्यूमेंट विंडो में टेक्स्ट की एक पंक्ति पर टैब स्टॉप सेट करने के लिए भी किया जाता है। तो 33 का होगा ऑप्शन रूलर बार। दोस्तों रूलर दस्तावेज के किनारे के आसपास रिबन के नीचे स्थित होता है। इसका उपयोग दस्तावेज के प्रारूप को बदलने के लिए किया जाता है।
एमएस एक्सेल में तुरंत सिलेक्ट की गई सेल, एमएस एक्सेल में तुरंत सिलेक्ट गई गई सेल को, सेल का योग, गणना और औसत जैसी चीजें निम्नलिखित में किस पर प्रदर्शित किया जाता है? एमएस एक्सेल में सिलेक्ट की गई योग, गणना और औसत चीजें जैसे को अब किससे प्रदर्शित किया जाता है? तो स्टेटस बार से प्रदर्शित किया जाता है। एमएस वर्ड 2007 में प्रिंट प्रीव्यू विकल्प में निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प नहीं मिलता है? तो माइक्रोसॉफ्ट में फॉर्मेटर पेंटर नहीं मिलता है, फॉर्मेटर पेंटर नहीं मिलता है। निम्नलिखित में से क्या सर्च इंजन्स द्वारा सर्चिंग के लिए प्रयोग किए जाने वाला टूल नहीं है? तो URL, UR uniform resource locator कहा जाता है। यूआरएल को यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर कहा जाता है। एमएस वर्ड के निम्नलिखित में से कौन से फीचर का प्रयोग किसी सिलेक्शन से सभी प्रकार की फॉर्मेटिंग को मिटाने के लिए किया जाता है, जिसके बाद केवल समान टेक्स्ट शेष बचता है? तो clear formatting, clear formatting. E banking सेवाओं के संदर्भ में नेफ्ट का पूर्ण रूप क्या होता है? तो national electronic funds transfer. Delete किए गए किसी भी ईमेल को स्टोर करने के लिए आमतौर पर निम्नलिखित में से किस फोल्डर का प्रयोग किया जाता है? तो दोस्तों ट्रैश का। फोल्डर से हटाए गए ईमेल पूरी तरह से से नहीं गया है, तो इसको हटाए गए ईमेल को ट्रैश करके आमतौर पर निर्धारित ला सकते हैं, और वो भी ट्रैश फोल्डर में 30 दिनों तक ही होता है। एमएस एक्सेल 2007 में निम्नलिखित में से कौन सा लॉजिकल फंक्शन यह जांच करता है कि क्या सभी तर्क सही और सही और यदि सभी सभी तर्क सही होते हैं तो ट्रू के रूप में परिणाम क्या दर्शाएगा? देखिए एमएस एक्सेल 2007 में एंड फंक्शन यह जांच करता है कि क्या सभी तर्क सही है। एमएस एक्सेल 2007 में एंड फंक्शन यह जांच करता है कि क्या सभी तर्क सही है और यदि सभी तर्क सही होते हैं तो यह ट्रू लौटाता है, ट्रू तो एंड होगा, क्या होगा? एंड। तो सर हम यहीं इसके बाद टेक्निकल हम पार्ट टू टू में आपको अपलोड करेंगे।